हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत बढ़िया हैं। और देखिए, आप चैनल सब्सक्राइब करें या ना करें, लेकिन आप पढ़ें ज़रूर, और जितने भी मैथ के क्वेश्चन हैं वीडियो में वो आप ज़रूर देखें, ठीक है। इंपॉर्टेंट है ना कि पुलिस के लिए और आने वाली जितनी भी परीक्षाएँ हैं उनके लिए, क्योंकि व्यापम ने जितने भी अभी तक क्वेश्चन उत्तर किए हैं मैथ के, वो मैं सब अपनी वीडियो में तरह तरह के जो प्रश्न हैं वो लाता रहूँगा, ठीक है। देखिए, पहला प्रश्न है कि मूलधन है एक हज़ार, एक हज़ार का पाँच परसेंट प्रतिवर्ष ब्याज ब्याज की दर से तीन वर्ष के लिए साधारण ब्याज। अब देखिए, साधारण ब्याज का प्रश्न है तो जो इजी होगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो उसी मूलधन पर चार परसेंट प्रतिवर्ष ब्याज की दर से चार वर्षों के लिए साधारण ब्याज। देखिए, साधारण ब्याज हर वर्ष एक जैसा ही लगता है, ठीक है। तो जैसे ये बताइए कि तीन वर्षों के लिए तो पाँच परसेंट है, है ना, तो कितना हो गया टोटल पंद्रह परसेंट। तीन वर्षों में कितना लगा, पाँच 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 यानी पंद्रह परसेंट। और दूसरी कंडीशन में उसी पर चार परसेंट, चार परसेंट लगा चार वर्ष के लिए, तो टोटल सोलह परसेंट। इन दोनों परसेंट में कितना डिफरेंस है, वन का। अब बस क्या करना है आपको, जो वन परसेंट का डिफरेंस है यही जो है ब्याज का भी अंतर है। तो एक हज़ार जो दिए गया है आपको मूलधन, उसका वन परसेंट निकाल दीजिए। वन परसेंट क्या निकलेगा, दस। तो जो आपका दस है आंसर वो बिल्कुल सही है। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है आपका कि क्रय मूल्य पर लाभ का कितना प्रतिशत विक्रय मूल्य पर तीस परसेंट लाभ के बराबर है, ठीक है। तो देखिए मैं इसको करता हूँ। देखिए फिर से सवाल हम पढ़ लेते हैं। सवाल है कि क्रय मूल्य पर लाभ का कितना प्रतिशत विक्रय मूल्य पर तीस परसेंट लाभ के बराबर है। मान लीजिए आपने कोई चीज़ जो है सौ रुपये में बेची, ठीक है, इसका तीस परसेंट आपको लाभ मिला, विक्रय मूल्य का तीस परसेंट यानी तीस रुपये आपको लाभ मिला। तो आपने वो कितने की खरीदी होगी, वो खरीदी होगी आपने सत्तर की। क्यों? क्योंकि सत्तर की खरीदी और सौ रुपये में बेची तभी तो आपको तीस रुपये लाभ हुआ, है ना, जो विक्रय मूल्य का तीस परसेंट है। अब आप ये बताइए कि उनको पूछा क्या है कि क्रय मूल्य पर लाभ का कितना प्रतिशत है। अब जो ये तीस रुपये है ना, ये क्रय मूल्य पर कितने प्रतिशत हैं, तो तीस गुणे सौ यानी लाभ गुणे सौ बटी क्रय मूल्य कितना दिया गया है सत्तर। इसको हम सॉल्व करेंगे, ठीक है, इसको हम सॉल्व करें तो कितना आ जाएगा तीन सौ, क्या जाएगा, इसको हम इरेज कर लें थोड़ा, इसका जाएगा हमारे पास तीन सौ बटे सात, तीन सौ बटे सात, ठीक है। तो तीन सौ बटे सात इसको हम अगर सॉल्व करें तो आ जाएगा सात चौको अट्ठाईस और दो बचेंगे, और सात दूनी चौदह या बयालीस पॉइंट कुछ आ रहा है, इनमें से कुछ भी नहीं है बयालीस पॉइंट कुछ, देखिए चालीस परसेंट है, पचास और पचपन, तो इनमें से कोई नहीं जो है, यही आपका फाइनल आंसर है, ठीक है। हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न निम्नलिखित में से सबसे छोटी भिन्न ज्ञात करें। तो सबसे छोटी भिन्न कैसे ज्ञात करते हैं आप ये देखिए कि दो भिन्नों में अगर हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें, जैसे कि हमने मान लीजिए दो, ये दोनों भिन्नों को उठा लिया, अब हमने में देखेंगे कौन सी भिन्न छोटी है, तो चार बटे नौ और इधर रख देंगे हम नौ बटे सोलह, तो सोलह का गुणा इसमें करो तो सोलह चौको चौंसठ आ गया, ठीक है, और नौ का इसमें करो तो नौ नौ इक्यासी आ गया। अब कौन सी छोटी है, चौंसठ छोटा है ना, तो ये दो आपकी छोटी है और ये बड़ी है, तो जो बड़ी भिन्न है अब वो छोटी तो हो नहीं सकती, तो इसको इन चारों में से तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई मतलब क्रॉस कर दो, किसी भी तरह से ये आंसर नहीं हो सकता क्योंकि हमें छोटी देखनी है। अब बाकी जो आपकी भिन्न बची हैं उसको भी ऐसी क्रॉस मल्टीप्लाई से आप करते जाइए और जो सबसे छोटा होगा है ना, जिसका गुणा करने पर सबसे छोटा आएगा गुणनफल, वही आपका आंसर होगा। इसका मतलब चार बटे नौ जो है आपकी सबसे छोटी भिन्न है, ठीक है। अगला है कि उस समचतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका विकर्ण चार सेंटीमीटर तथा पाँच सेंटीमीटर है। देखिए अगर हम समचतुर्भुज का चित्र बनाएं इधर ऐसा, तो एक विकर्ण है इसका चार, ठीक है, एक विकर्ण कितना है चार है, और दूसरा विकर्ण है इसका क्या पाँच, ठीक है। तो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल पता है क्या होता है? समचतुर्भुज का क्षेत्रफल होता है एक बटे दो विकर्णों का गुणा, एक बटे दो इंटू विकर्णों का गुणा। तो विकर्णों का गुणा कर लीजिए, चार गुणे पाँच और एक बटे दो से दो से कट गया दो बार में, और पाँच दूनी दस, तो दस सेंटीमीटर स्क्वायर आपका आंसर आ जाता है, ठीक है। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि द्विघाती समीकरण में, तो द्विघाती समीकरण आपको क्या दिया गया है, देखिए ये दिया गया है x square minus nine x plus twenty is equal to zero. तो हमें दो ऐसी संख्याएं चाहिए कि जिनका गुणा करने पर, यानी ए बी, इनका गुणा करने पर A plus B, sorry A B आ जाए ट्वेंटी अपना प्लस का, और ए प्लस बी है ना जोड़ने पर आ जाए माइनस नाइन। तो भाई ऐसी कौन सी संख्याएं हैं बताइए जिनका जोड़ गुणा करने पर बीस आ जाए और जोड़ने पर नाइन आ जाए। देखो वो संख्याएं हैं कौन सी, माइनस के पाँच और माइनस के चार। देखो इनका गुणा करिए अब चार पंचे बीस आ जाएगा, आ जाएगा ना प्लस का, और माइनस पाँच में से अगर हम प्लस कर दें माइनस चार को तो माइनस नाइन आ जाएगा, है ना, ठीक है। अब देखिए ये आपका आंसर आ गया है, लेकिन जो फाइनल आंसर होता है द्विघाती समीकरण में उसका हम क्या करते हैं, साइन चेंज कर देते हैं। तो ये माइनस के हैं तो दोनों क्या हो जाएंगे प्लस के, तो पाँच जो चार है आपका आंसर आ जाएगा। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है कि राजू और श्याम स्वतंत्र रूप से किसी कार्य को जो है चालीस मिनट और साठ मिनट में पूरा कर लेते हैं, साथ साथ काम करेंगे तो कितना समय लगेगा, बहुत ईजी है। देखिए राजू है और श्याम है, स्वतंत्र रूप से वो चालीस मिनट और एक लेता है पूरा साठ मिनट, ठीक है। एलसीएम क्या आएगा, पूरा आएगा इनका एक सौ बीस, एलसीएम क्या आएगा एक सौ बीस। तो राजू जो है, राजू जो है आपका टोटल वर्क कितना है एक सौ बीस, चालीस मिनट में एक सौ बीस, एक सौ बीस काम है वो कितने मिनट में करेगा वो, तो एक मिनट में कितना काम करेगा वो, तो ये करेगा तीन काम। और श्याम जो है एक मिनट में कितना काम करेगा, दो काम। तो टोटल काम कितना हो रहा है एक मिनट में, पाँच काम। अब दोनों साथ में मिलकर करेंगे तो एक मिनट में पाँच काम हो रहा है, तो एक सौ बीस काम कितने मिनट में हो जाएंगे, जी आ जाएगा चौबीस। आंसर क्या आ जाएगा, चौबीस। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपका है, देखिए जी हाँ ये है कि दो व्यक्ति एक्स और वाई एक निश्चित बिंदु P से क्रमशः पाँच किलोमीटर पर घंटा और छः किलोमीटर पर घंटे की चाल से चलते हैं। चार घंटे बाद वे कितनी दूरी किलोमीटर में पर होंगे यदि वे एक ही दिशा में समान चलते हैं। तो याद रखना, जब जो हमें एक ही दिशा में जब दो चीज़ें जाती हैं तो जो चालें होती हैं वो माइनस में हो जाती हैं, और जब डिफरेंस होती है, है ना, विपरीत दिशाओं में चलती है तो चालें हो जाती हैं वो प्लस हो जाती हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है क्या, दूरी। तो देखिए एक फॉर्मूला है, पिछली वीडियो में मैंने बताया है, आपने नहीं देखी तो वीडियो पूरी देखें, आपके जो मैथ के जितने भी क्वेश्चन हैं आपको कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। दूरी, तो दूरी हमने एक्स रख ली, दूरी बटे होता है समय, दूरी बटे क्या रखना है आपको, समय। तो समय में क्या है इधर देखिए, समय दिया गया है कितने, चार घंटे, चार घंटे, लेकिन समय जो है आपका इधर क्या में आना चाहिए, ये आना चाहिए आपका जो है, एक मिनट, जस्ट मिनट। वैसे तो इधर क्या है, समय रखते हैं हम किसमें, समय रखते हैं हम सेकंड में, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इधर क्या है, दिया है अपन को अठारह बटे पाँच से इसमें इंटू भी करना पड़ता है, लेकिन क्या है अठारह बटे पाँच से हम इसलिए इंटू नहीं करते हैं क्योंकि समय को चेंज कर किया जाता है घंटे में, तो पहले से ही दिया है। तो आपको क्या करना है, दूरी बटे समय और बराबर में क्या कर देना है, is equal to में आपको कर देना है चाल। तो चाल देखिए, चाल हम दोनों रखेंगे लेकिन डिफरेंस, ठीक है, अगर विपरीत दिशा में जा रहे होंगे विपरीत तो प्लस हो जाएंगी, लेकिन एक ही दिशा में क्या हो जाएगा, घट जाएंगी। तो छः किलोमीटर पर घंटे की गति से और पाँच किलोमीटर पर घंटे की गति से इनमें क्या हो रहा है डिफरेंस, एक का आ रहा है, ठीक है। अब बस इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिए, चार का गुणा एक में और एक का गुणा एक्स में, तो एक्स बराबर चार आ जाएगा आपका, ठीक है। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है आपका कि यदि अमित और रमेश किसी काम को साथ में तीस दिनों में करते हैं और अमित अकेले पचास दिनों में पूरा करता है, तो रमेश द्वारा अकेले उस काम को कितना समय लिया गया। अब ठीक है, तो देखिए दोनों मिलके कितने काम कर रहे हैं, दोनों मिलके काम कर रहा है उसको तीस दिनों में, तो एक दिन का काम है इनका एक बटे तीस, ठीक है, और अकेला अमित कर रहा है एक बटे पचास, यानी एक दिन का काम। अब इसको डिफरेंस निकाल लो, पचास एकम पचास है ना, क्रॉस मल्टीप्लाई से पचास एकम पचास, इसका इसमें वह इसका इसमें माइनस तीस एकम तीस, तीस एकम तीस, ठीक है।
और बटे ती पाँच पंद्रह और पंद्रह सौ आ जाएगा इधर, ठीक है। अब हम इसको कर लेते हैं तो क्या आ जाएगा, पचास में से तीस गए तो, तो इधर बचेगा बीस बटे पंद्रह सौ, बीस बटे पंद्रह सौ, जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो गया, दो से जाएगा पचहत्तर बार में, ठीक है। तो देखिए पचहत्तर दिन है ना, पचहत्तर दिन में जो है वो क्या रमेश पूरा कर लेगा उस काम को, ठीक है। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है कि एक बस निश्चित दूरी का आधा तीस किलोमीटर पर घंटा और फिर शेष जो आधा बचा वो चालीस किलोमीटर पर घंटे के गति से चाल से चलकर सात घंटे का समय लेती है। ऐसे प्रश्न भी हमने पुरानी वीडियो में बताए हैं अपने, तो हमें क्या करना है, देखिए आधी जो दूरी है वो एक्स है, है ना, एक्स जो है उसने तीस किलोमीटर पर घंटे की गति से, और आधी जो दूरी जो बाकी जो एक्स है वो चालीस किलोमीटर पर घंटे की गति से। देखिए दूरी बटे समय, दूरी बटे चाल बराबर होता है क्या, समय, समय कितना लिया सात, ठीक है। अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। इनका एलसीएम क्या आएगा, इनका एलसीएम आएगा एक सौ बीस, क्या आएगा एक सौ बीस। तीन का पहाड़ा कितनी बार, तीस का पहाड़ा कितनी बार पड़ा, तीस का पहाड़ा पड़ा आपने चार बार, तो चार एक्स आ गया। इधर प्लस में चालीस का पहाड़ा तीन बार पड़ा तो तीन एक्स आ गया, और बराबर में कर देंगे हम सात, ठीक है। हम ऊपर का अरेंज कर लिए हैं जिससे आपको आसानी हो जाए और समझा देंगे हम। अब इसको और देखिए चार एक्स और तीन एक्स हो जाएगा आपके कितने, सात एक्स बटे एक सौ बीस बराबर सात, और सात से सात कैंसिल आउट हो गए, है ना। तो x बराबर क्या आ गया, ये इधर चला गया तो x बराबर एक सौ बीस आ गया केवल, x बराबर एक सौ बीस। अब ये बताइए आप कि x बराबर एक सौ बीस है तो x और x दो दूरियां थी, है ना, दोनों दूरियों को बराबर बराबर दूरियों को उनने अलग अलग चाल से तय किया था, तो दो हो जाएंगी दूरी, तो दो का गुणा कर लेंगे तो आप आ जाएगा दो सौ चालीस, ठीक है। आंसर आ जाएगा दो सौ चालीस किलोमीटर। नहीं इसमें से x जो एक सौ बीस किलोमीटर है वो अलग चाल से तय की, वो एक सौ बीस किलोमीटर जो है वो दूसरी अलग चाल से उसने तय की। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर कि कोई राशि किसी साधारण ब्याज की दर से पाँच वर्षों में दोगुनी हो जाती है और दूसरी राशि है ना बारह वर्षों में किसी अन्य साधारण ब्याज की दर से तीन गुनी हो जाती है, तो ब्याज जो दोनों में कम है, तो ब्याज की दर बताना है जो कम हो, ठीक है। तो हम दोनों जो हमारे पास दोनों क्या कंडीशन है, अलग अलग कंडीशन में हम अलग अलग करते हैं। देखिए जैसे आपको ये पता होना चाहिए कि जो भी हमें जैसे क्या निकालना है, दर निकालना है, तो दर का सूत्र क्या होता है, दर का सूत्र होता है ब्याज, है ना, ब्याज यानी इंटरेस्ट गुणे सौ, बाकी जो तीन तीन चीज़ें दी जाती है ना, प्रिंसिपल, रेट और समय, यानी मूलधन गुणे दर गुणे समय। तो अगर हमें दर निकालनी है तो समय, समय और मूलधन को नीचे रखते हैं। अगर हमें मूलधन निकालना पड़ता है तो हम समय और दर को नीचे रखते हैं, और अगर हमें समय निकालना है तो हम मूलधन और दर को नीचे रखते हैं, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। ऊपर एज वेल एज रहता है जैसा है, ब्याज जोड़ें सौ, बस इतना आप समझ लीजिए। अब हम चलते हैं इसको करते हैं। देखिए कि कोई राशि साधारण ब्याज की दर से पाँच वर्षों में दुगनी हो जाती है, तो भाई आपने सौ रुपये जमा किए और वो हो गए दो सौ रुपये, तो आप ये बताइए कि आपको कितना ब्याज मिल गया, सौ रुपये, है ना। सौ जमा किए थे दो सौ हो गए, तो आपको सौ रुपये ब्याज के भी मिल गए, तभी तो वो दो सौ हो गए। तो ब्याज गुणे सौ, ठीक है, ब्याज जो सौ रुपये मिल गया वो गुणे सौ, और नीचे क्या रखना है हमको, दर निकालना है ना। तो देखिए मूलधन जो सौ लिया था आपने गुणे क्या करना है, पाँच वर्षों में समय, तो पाँच, पहली कंडीशन का हम बोल रहे सौ से सौ कट गया और पाँच से कट जाएंगे बीस बार में, ठीक है, बीस बार में कट गए। पहली कंडीशन में बीस परसेंट निकला। दूसरी कंडीशन में देखिए क्या है कि आपने मान लीजिए सौ रुपये लिया और दूसरी बारह वर्षों में तीन गुनी हो जाती है, तो सौ से कितने हो गए, तीन सौ, कितना ब्याज मिल गया आपको, दो सौ रुपये, ठीक है। तो मूलधन तो ब्याज गुणे सौ बटे ब्याज गुणे सौ बटे मूलधन जो आपने सौ लिया था गुणे जो समय है बारह वर्ष, है ना, बारह वर्ष। इसमें देखिए सौ से सौ कैंसिल आउट हो गए और ये हो जाएगा सौ और जो बारह से जी कट जाएगा दो बार में छः, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा आपके सामने हंड्रेड बटे छः बराबर हो जाएगा सोलह छक्का छियानवे, है ना। तो इसका आंसर आ जाएगा सोलह सही छः, चार बटे छः परसेंट। अब आप ये बताइए कि ये तीन आ जाएगा, है ना, वो कट जाएगा तो तीन आ जाएगा। अब आप ये बताइए कि एक मिनट, ये आ जाएगा सोलह सही दो बटे तीन। अब आप ये बताइए कि बीस परसेंट जो आपकी पहली कंडीशन में निकली थी वो कम है या ये कम है, तो ये वाली जो कम है तो यही आपका आंसर है, ठीक है, ये वाला तीसरा। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न तो अभी जो है पूरे प्रश्न हो चुके हैं। I hope कि आपको समझ में ज़रूर आया होगा। अगर आपको समझ में आया है तो आप चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। Take care, bye bye.